नमस्कार, स्वागत है आप सभी का SAHITya JYOTI. सबसे पहले मैं आप सभी से क्षमा चाहूँगी क्योंकि बहुत दिनों से मैं कोई वीडियो लेकर नहीं आ पाई, के कारण कुछ बच्चों की पढ़ाई में थोड़ी सी क्षति हुई है और वो अक्सर कमेंट करके कहते हैं कि मैम वीडियो जल्दी डालिए, जल्दी डालिए, लेकिन क्योंकि मैं एक स्कूल की भी शिक्षिका हूँ और स्कूल में और भी बहुत सारे कार्य होते हैं, जिसके कारण वीडियो मैं ला नहीं पाई, परंतु आगे से प्रयास करूँगी कि समय-समय पर आप लोगों को वीडियो दे पाऊँ। तो इसी के साथ अब शुरू करते हैं। आज की वीडियो में हम लोग रंजना श्रीवास्तव जी द्वारा रचित मां कविता की व्याख्या को देखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सर्वप्रथम पहला अंश देखते हैं। तो देखिए, पहले ही कुछ पंक्तियाँ। ओह माँ, तुम इतनी पीड़ाओं को अपने में समाहित कर कैसे जी लेती हो और बिखरा देती हो ममता के अनगिनत फूल। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले हमें कविता के केंद्रीय भाव को समझना चाहिए, उसकी जो मूल भाव है उसे समझना चाहिए। इसी के द्वारा हम किसी भी कविता के अर्थ को, उसकी व्याख्या को अच्छी तरह समझ सकते हैं। यह कविता जो रंजना श्रीवास्तव जी द्वारा रचित है, यह मूल रूप से माँ के महत्व को दर्शाया गया है। हमारे जीवन में माँ का कितना महत्व होता है और वो कितना अधिक संघर्ष करती है अपने सभी बच्चों के लिए, अपने परिवार को एक सूत्र में पिरो कर रखने के लिए। इस कविता में इसी भाव को व्यक्त किया। तो आइए हम अर्थों को देखते हैं। ओह माँ, तुम इतनी पीड़ाओं, पीड़ाओं शब्द का अर्थ है कष्ट, पीड़ाओं को अपने में समाहित, समाहित का अर्थ होता है आत्मसात कर लेना, यानी कि ग्रहण कर लेना, आत्मसात, आत्मसात कर लेना। कैसे जी लेती हो, प्रश्नवाचक चिन्ह है, पूछ रहा है। और बिखरा देती हो ममता के अनगिनत, बिखरा देने का मतलब है फैला देना, ठीक है, फैलाना। ममता के अनगिनत, ममता यानी प्यार, के अनगिनत, अनगिनत यानी जिसे गिना ना जा सके, फूल। तो का संदर्भ देखिए, प्रस्तुत अंश में कवित्री ने माँ की पीड़ा और उसकी ममता का मार्मिक चित्रण किया है। तो यदि हम व्याख्या को देखें तो देखिए, कवित्री माँ की सहनशीलता और ममता की भावनाओं पर दुख एवं आश्चर्य भी प्रकट करती हैं। माँ अद्भुत सहनशील होती है, जिसमें इतने सारे कष्टों को आत्मसात करने की शक्ति होती है। वह जीवन के इतने सारे कष्टों को ग्रहण कर लेती है, हंसते हुए मुस्कुराते हुए, किसी से एक शिकायत भी नहीं करती है।
सारी पीड़ाओं को सहते हुए भी ना जाने कैसे जीती है, कभी किसी से शिकायत नहीं करती, जीवन से कभी भी हार नहीं मानती। लोगों में प्यार और अनंत फूल बिखरा देती है। प्यार के जो अनंत फूल होती है वह बिखराती है, स्वयं कष्ट सहती है पर लोगों में प्यार के फूल खिलाती है, लोगों को प्यार प्रदान करती है। सभी परिवार के अंदर जितने भी बच्चे होते हैं या और भी लोग होते हैं, सभी के प्रति प्रेम और ममत्व का भाव रखती है, ममता का भाव रखती है और सभी को एक सूत्र में सदैव पिरोए रखने का कार्य करती है। सभी को प्रेम का जो एक सूत्र है उसके भीतर सभी को वो जोड़े रखने का कार्य करती है। आगे के अंश देखते हैं। अपने कलेवर से, अपने कलेवर से सहती हो पिता की डांट फटकार। कलेवर यानी आकार। अपने कलेवर से सहती हो पिता की डांट फटकार। उनके फुफकारते, फुफकारना यानी आप समझते ही हैं, फुफकारना जिसे कहते हैं, उनके फुफकारते हुए क्रुद्ध अभिमान, अभिमान यानी अहंकार, अहंकार को सास ससुर भाई भतीजे को लिज लिजे, भाई भतीजे को लिज लिजे परंपरावादी, लिज लिजे यानी अशोभनीय या हम जिसे बेढंगा कहते हैं, ठीक है, बेढंगा, लिज लिजे यानी अशोभनीय, अशोभनीय। परंपरावादी यानी कि पुरानी रीति रिवाज या पुरानी रीतियों के पोषक, उन्हें हम जो लोग पुरानी रीतियों को मानते हैं उन्हें हम परंपरावादी कहते हैं। पुरानी रीतियों के पोषक। बदरंग, बदरंग यानी रंगहीन, रंगहीन। आदर्शों को, आदर्श यानी नमूना या जिसे हम अनुकरणीय कहते हैं, जिसका हम अनुकरण करते हैं, ठीक है, नमूना। पीढ़ियों से, पीढ़ियों यानी पुश्तों से, ठीक है, पीढ़ियों का अर्थ होता है पुश्तों से, जो कई पुश्तों से चली आ रही हैं, पुश्त, ठीक है, से पीढ़ियों से घिसी पिटी अपमानजनक बातों को, अपने से जुड़ी छलनामयी आघातों को, छलनामयी यानी धोखा।
छलनामयी आघातों को, आघातों यानी प्रहार, जो उन पर तरह तरह के प्रहार किए जाते हैं। तो ये आपका मैंने इन शब्दों के अर्थ आपको बताए। आइए अब व्याख्या देखते हैं। तो कवि कवित्री जो है रंजना श्रीवास्तव, वो बिल्कुल ही स्पष्ट करते हुए कहती हैं कि बताती हैं कि किस प्रकार जो माँ होती है वो परिवार में सभी लोगों के कटु व्यवहार को सहती है। कई बार पिता की डांट फटकार को सहती है, क्रोध से भरे, अहंकार से भरे उनके जो व्यवहार होती है उसको भी सहती है। और पुरानी रीति रिवाजों के पोषक जो सास ससुर होते हैं, भाई भतीजे होते हैं, उनके भी जो अशोभनीय बेढंगी वंशानुक्रम यानी कई पुश्तों से चली आ रही पुरानी रीतियों जिनका अब कोई अर्थ नहीं है, वो बिल्कुल भी समाज में प्रासंगिक नहीं है, मान्य नहीं है, उन बातों को भी वह सह लेती है। कई बार उन पर तरह तरह से आघात किए जाते हैं, अपने से संबंधित जो धोखों से परिपूर्ण आघात है उसे भी वह धैर्यपूर्वक सह लेती है। तो अगर हम देखें तो इस कविता में कवित्री ने माँ की जो अद्भुत सहनशीलता है कि वह किस प्रकार जो है अपने परिवार को एकजुट बनाए रखने के लिए पति के डांट फटकार, सास ससुर, भाई भतीजों के जो पुरानी रीढ़ीवादी रूढ़िवादी जो परंपराएं हैं सहती हैं, साथ ही साथ कई बार उन पर जो आघात किए जाते हैं उसे भी वह धैर्यपूर्वक सह लेती है, वो भी सिर्फ इसलिए ताकि उनका जो परिवार है वो एकजुट बना रहे, सभी में प्रेम बना रहे। ओह माँ साहस की जननी, यहाँ पर माँ को साहस की जननी बताया गया है। जननी यानी माता। ममता की प्रतिमूर्ति, प्रतिमूर्ति यानी प्रतिकृति जिसे हम कॉपी कहते हैं, ठीक है, प्रतिकृति। क्या सूख गए हैं तुम्हारे आंसू या फिर उन्हें जज्ब कर लेती हो। जज्ब यानी सोख लेना या जिसे हम कह सकते हैं शोषण। यहाँ पर शोख लेना ही ठीक होगा कि जज्ब कर लेती हो सहनशीलता के दामन में, दामन यानी आंचल, आंचल में, ठीक है। मौन हो जाती हैं संवेदनाएं, मौन हो जाती हैं संवेदनाएं, संवेदनाएं यानी अनुभूति, अनुभूति, अनुभूति जी। तुम्हारी विशालता से टकराकर, मौन हो जाने का अर्थ है चुप हो जाना, चुप हो जाना।
तुम्हारी विशालता से यानी बड़प्पन से, उनके बड़ेपन से टकराकर। तो इन पंक्तियों में रंजना श्रीवास्तव जी ने माँ के हृदय की विशालता का वर्णन किया है, उनकी उदारता का वर्णन किया। इससे पहले वाली पंक्ति में उन्होंने माँ की सहनशीलता का वर्णन किया था। इन पंक्तियों में जो कवित्री हैं वो माँ के हृदय की विशालता और अतिशायता, अतिशाय जो उदारता है, अत्याधिक उदार, उदारता है, उसका वर्णन करती है। कवित्री माँ के, माँ को जो है वो साहस और ममता का प्रतीक मानती हैं। उनके साहस और ममता के प्रति आश्चर्य प्रकट करते हुए कहती हैं कि माँ ऐसी माता है, ठीक है, माँ ऐसी माता है जो साहस और ममता की प्रतिमूर्ति है। प्रतिमूर्ति यानी कॉपी। परिवार में जो भी उत्पन्न पीड़ा होती है, परिवार से जो भी पीड़ा होती है, उसको सहर्ष, सहर्ष यानी खुशी के साथ सहती है। तो यहाँ पे प्रश्न कर रही है कवित्री कि क्या माँ के आंसू जो हैं वो सूख गए हैं, या फिर वह सभी कष्टों को मुस्कुराकर सहनशीलता के आंचल में सोख लेती है, ग्रहण कर लेती है। तो यहाँ पर माँ की अतिशय महानता, उदारता के कारण उनकी सारी संवेदनाएं चुप हो जाती हैं। एक प्रश्न भी है ये कि माँ जो है वो ममता और साहस की प्रतिमूर्ति है और परिवार में जितनी भी पीड़ाएं होती हैं, कष्ट होती हैं, उसको सहर्ष खुशी के साथ वो ग्रहण करती है। तो क्या जो उसके आंसू हैं वो सूख गए हैं, या फिर उसकी ये जो विशालता है, जो सहनशीलता है, उससे टकरा कर जो है उसकी पीड़ा जज्ब हो गई है, सूख गई है, इसका वर्णन किया। फिर ओह माँ, तुम परिवार से, समाज से कहीं बहुत ऊपर हो। यहाँ पर माँ की विशालता का वर्णन किया गया और बताया गया है कि माँ जो है वो परिवार और समाज से ऊपर है, तभी तो तुम्हारे मन के आकाश में खिले फूलों पर, तेज धूप पर, हवा के विपरीत, विपरीत यानी विरुद्ध, विपरीत शब्द का अर्थ होता है विरुद्ध, रुख का, रुख यानी तरफ, असर नहीं हो पाता। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर माँ के हृदय की विशालता का वर्णन है और बताया गया है कि माँ जो है वो समाज और जमाने से कहीं ज़्यादा ऊपर है और इसीलिए समाज और जमाने का उस पर प्रभाव नहीं पड़ता। माँ का जो स्वभाव होता है, विचार होता है, वह परिवार और समाज से कहीं ज़्यादा ऊपर है। इसी कारण माँ के हृदय रूपी आकाश में जो खिले फूल हैं, प्रेम का जो फूल खिला हुआ है, उस फूल पर तेज धूप का कोई प्रभाव नहीं पड़ता।
जो कटुता है, विषाद है, उसका कोई प्रभाव देखने को नहीं मिलता, क्योंकि माँ जो है वो समाज और परिवार से कहीं ज़्यादा ऊपर है। उसकी जो सहनशीलता है, उसकी जो उदारता है, उसका जो प्रेम है वो कहीं अधिक है और इसी कारण समाज का, जमाने का जो कटु प्रभाव है वो उनके ऊपर देखने को नहीं मिलता और उनके हृदय के आकाश में जो खिले फूल हैं वो सदैव खिले ही रहते हैं। माँ का हृदय आकाश की तरह विशाल है और खिले फूलों की तरह दिव्य और पवित्र है। इस कारण क्या होता है, जमाने की जो कठोरता है या संकीर्ण विचारधारा है उसका माँ के हृदय पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। हवा की जो प्रतिकूल हवा की जो प्रतिकूलता है, प्रतिकूल दिशा कभी उस पर कोई प्रभाव नहीं डालता। सामाजिक विषमता, परायापन, तुच्छता का उस पर कोई असर नहीं होता है। वे केवल देना और देना ही जानती है। बदले में उसे कितना भी कष्ट मिलता है, दुख मिलता है, वह मौन धारण करके चुपचाप सहती रहे। इसी कारण माँ को सबसे ऊपर का दर्जा दिया गया है और इसीलिए लेखिका यही, कवित्री यही बताती है कि वंदनीय हो तुम। वंदनीय यानी पूजा करने योग्य, वंदनीय यानी पूजनीय आप कह सकते हैं कि पूजा की जाए, वंदनीय हो तुम। अतुलनीय, अतुलनीय यानी बेजोड़, इसकी किसी से तुलना ना की जाए। सबसे बिल्कुल अलग, फिर भी सब में समाहित, समाहित यानी मिली हुई या आत्मसात। तो यहाँ पर वे जो कवित्री हैं वे माता के महत्व को दर्शाती हैं और माँ के चरित्र को, व्यक्तित्व को बताते हुए बताती हैं कि माँ तुम वंदनीय हो, गुणों का अनंत भंडार हो, परिवार की तमाम यातनाओं और कष्टों को सहते हुए भी अपनी उदारता, उच्च शयता, उच्च शयता यानी ऊंचापन को कभी नहीं छोड़ती। इसीलिए माँ वंदना करने योग्य है, यानी पूजा करने योग्य है, पूजनीय है। वह परिवार और समाज में बेजोड़ है, यानी कि माता का जो स्थान है उस स्थान को कोई नहीं ले सकता। परिवार में चाहे कितने भी संबंध क्यों ना हो, माता का संबंध सबसे ऊपर है, सबसे अलग है, पर फिर भी सब में मिला हुआ है, सबको जोड़े रखता है। किसी के प्रति उनके मन में नफरत या द्वेष की भावना नहीं पनपती। सभी को वे अपना समझती हैं और सभी के कल्याण की कामना करती। तो कवित्री ने यहाँ माँ के व्यक्तित्व का वर्णन किया है कि माँ किस प्रकार अपने परिवार, अपने बच्चों को बनाए रखने के लिए, एक सूत्र में पिरोए रखने के लिए सभी कष्टों को सहती है, परंतु कभी भी किसी के लिए अपने मन में द्वेष, घृणा नहीं लाती है। और इसी कारण माता जो होती है वो सबसे ऊपर होती है, समाज से, परिवार से, सबसे ऊपर होती है। तो बच्चों, यदि ईश्वर के बाद किसी को पूजनीय या वंदनीय बताया गया है तो वो माता को ही बताया जाता है, क्योंकि माँ का स्वरूप ऐसा ही है। वह हमें कष्ट में देखकर स्वयं दुखी होती है, अपने मुंह का निवाला हमें खिलाती है और हमें हर तरीके से सींच कर एक अच्छा इंसान बनाने का प्रयास करती है, और इसीलिए माता जो होती है वो वंदनीय होती है। तो इस कविता में हमने माँ के महत्व को पढ़ा। इस पाठ का जो प्रश्न उत्तर है इसके अगली वाली वीडियो में दी जाएगी, आप उसे भी जरूर देखिएगा ताकि आप इस पाठ को अच्छे से समझ सकें। आशा है कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और इसके द्वारा इस कविता को समझने में आपकी सहायता हुई होगी और आप इस कविता को अच्छे से कर पाएंगे। वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट करना ना भूलें। के साथ।